सो इंजीनियर्स, आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे waste plastic जो होता है वो रोड कंस्ट्रक्शन प्रोसेस में भी यूज हो सकता है और बहुत अच्छे से इसका यूज हो सकता है। इसके बहुत सारे फायदे भी है और इसका कंस्ट्रक्शन प्रोसेस भी समझेंगे हम लोग कि कैसे इसे यूज करना है हमारे रोड कंस्ट्रक्शन प्रोसेस में। सो इंजीनियर्स, आप लोगों को अंत तक बने रहना है हमारे साथ इस वीडियो में। इसमें आपको मैं पूरे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा, बहुत सारा डेटा लेके आया हूं मैंने आप लोगों के लिए।
सब्सक्राइब कीजिए सिविल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल सिविल गुरुजी में। मैं Corporate Trainer Fazal UR Rahman. जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि आज हम बात करने वाले हैं waste plastic के बारे में, जो कि हम लोग यूज करते हैं रोड कंस्ट्रक्शन प्रोसेस में। आप लोगों ने अब तक यही सुना होगा कि रिजिड पेवमेंट का यूज किया जाता है, उसी के साथ साथ फ्लेक्सिबल पेवमेंट का। रिजिड पेवमेंट में कंक्रीट यूज होता है, फ्लेक्सिबल पेवमेंट में बिटुमिन यूज होता है, लेकिन waste plastic भी हम लोग यूज कर सकते हैं। Ministry of road transport highway ने भी हमें जो है इसके यूज करने के लिए कहा गया है और इसमें इसके स्पेसिफिकेशन भी हमें दिए जाते हैं कि कैसे हम लोग इसे यूज कर सकते हैं। उसी के बारे में हम लोग थोड़ा सा डिटेल में आज हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि वेस्टेज ऑफ plastic के बारे में। आप लोग सोच रहे होंगे कि सर इतना सारा plastic हम लोग लाएंगे कहां से, तो उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले कि अगर three point three metric million tons लगभग एक साल में वेस्ट ऑफ plastic हमारे India से ही जनरेट होता है, तो ये इतना ज्यादा plastic हमारे सिर्फ India से जनरेट होता है। और अगर मैं रोज की बात करूं तो लगभग नौ हज़ार दो सौ टन waste plastic हमारे India से ही जनरेट होता है। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की अगर हम बात करते हैं तो लगभग उसमें जो वेस्टेज निकलता है उसमें निकलता है लगभग छप्पन मिलियन टन्स का वेस्टेज, जिसमें से छह परसेंट से भी ज्यादा अप्रॉक्स की बात करूं तो वो सिर्फ plastic होता है। तो इतना ज्यादा plastic है, इसे हम लोगों को रीयूज करना है। इसमें बहुत सारी ऐसी भी चीजें होती है जिसे हम आसानी से रीयूज कर पाते हैं, लेकिन हर चीज इसमें रीयूज हम लोग नहीं कर पा रहे हैं। और फिर उस plastic का क्या होता है, आप लोगों ने देखा होगा समुद्र के किनारे कहीं हम घूमने जा रहे हैं, वहां हर जगह पर सिर्फ plastic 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 यही दिखता है। तो इसे हम लोगों को रीयूज करना एकदम स्मार्ट वर्क के तरीके से, जो कि हम लोग यूज कर सकते हैं रोड कंस्ट्रक्शन प्रोसेस में, जो कि कई सालों से इसकी प्रक्रिया चलते आ रही है कि हम इसे यूज करना है, कैसे यूज करना है, अब फाइनली जो है हमारे गवर्नमेंट ऑफ India ने बता दिया। उससे पहले हम लोग ये समझते हैं कि ये स्टेप हम लोगों ने आगे कैसे लिया। इससे पहले भी आप लोगों ने सुना होगा कि plastic बैन होने वाला है, है ना। यूनियन मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट ने एक और जो है इसके खिलाफ स्टेप लिया था कि अब जितने भी plastics है उसको बंद कर दिया जाएगा, सिर्फ वन टाइम यूज होने वाला जो plastic है उसे ही एक जनवरी दो हज़ार बाईस से लागू कर दिया गया है। तो इसके बाद भी plastic की कहीं पर कमी नहीं होने वाली। बहुत सारा plastic ऐसा है जिसे हम लोग अभी भी यूज कर सकते हैं और हम लोग उसे यूज कर सकते हैं रोड कंस्ट्रक्शन में। हम लोग सिविल इंजीनियर्स हैं, हमारे दिमाग में क्या आएगा सबसे पहला कि हम लोग इसे रोड कंस्ट्रक्शन में प्रोसेस में यूज करना ही चाहिए हमें। अब इसके यूज करने से हमारे फायदे क्या क्या है, जैसे कि आप लोग जानते हो जो हमारा plastic होता है वो पॉलीमर से बना होता है, जो कि एक बहुत अच्छा बॉन्ड बना सकता है बिटुमिन के साथ। इसलिए जो है एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बन सकता है बिटुमिन रोड के साथ वेस्ट ऑफ plastic का, जो वेस्टेज ऑफ plastic हमारा निकल रहा है उसके साथ हम इसे कंबाइन करके एक बहुत अच्छा जो है कॉम्बिनेशन बना सकते हैं, जिसके थ्रू जो है वो कॉम्बिनेशन और इसकी स्ट्रेंथ भी जो है वो काफी बढ़ जाएगी। सिविल गुरुजी की लाइब्रेरी भी जो है वो अब आपके करियर में एक ग्रोथ का बहुत बड़ा जो है वो इनिशिएटिव लेके आई है। वो ये है कि सबसे पहले आप लोगों को मैं ये बता दूं कि सिविल गुरुजी की लाइब्रेरी में क्या है।
तो सिविल गुरुजी की लाइब्रेरी में एक सिविल इंजीनियर को जितने भी कोर्सेस आने चाहिए वो सब है। सबसे पहले बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग है, उसके बाद हाईवे है, क्यू ए एंड क्यू सी है, जियो टेक्नोलॉजी है, जियो टेक्नोलॉजी के बाद प्रोजेक्ट एंड बिल्डिंग वैल्यूएशन है, उसी के बाद आर्किटेक्चरल ट्रेनिंग है, आर्किटेक्चरल ट्रेनिंग के बाद बीम टेक्नोलॉजी है, बिल्डिंग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वो है। उसके बाद मैं बात करूँ स्ट्रक्चरल ट्रेनिंग है, स्ट्रक्चरल ट्रेनिंग के बाद प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है। और बस इतना ही नहीं, इसके बाद आप लोगों को ये भी बताया जाएगा कोर्सेज में कि कैसे आप अपना स्टार्टअप शुरू कर सकते हो। स्टार्टअप के बाद प्रॉब्लम सॉल्विंग कोर्सेस है। प्रॉब्लम सॉल्विंग कोर्सेस जैसे ही आप लोग खत्म करते हो तो आप लोगों को मिलता है फर्स्ट सेम से लेकर एट्थ सेम तक के इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग में जो आपके सब्जेक्ट्स हैं उसका पूरा एक कोर्स कंटेंट मिलता है। इसके बाद भी बहुत सारे कोर्सेस हैं जैसे कि आप लोग यहाँ देख सकते हो। उसी के साथ साथ आप लोगों को overhead water tank, urban planning, ये सारी चीज़ें, ब्रिज कंस्ट्रक्शन भी मिलता है। इतने सारे कोर्सेज मौजूद है सिविल गुरुजी की लाइब्रेरी में, और वो भी कब तक के लिए, लाइफ टाइम तक सिविल गुरुजी आप लोगों को सपोर्ट देगा। और ये सिर्फ कोर्सेस है, इसके साथ साथ आप लोगों को सेशन भी अटेंड करने मिलेंगे, लाइव सेशन भी। तो एक पूरा पैकेज है जिससे आप अपने लाइफ में एक अच्छी ग्रोथ पा सकते हो, और ये आप लोगों को मिल रहा है हमारे जो रिपब्लिक डे वीकली ऑफर है उसमें। तो जल्दी से जल्दी आप लोगों को एनरोल करना है, एक के बाद एक अपनी लेवल बढ़ानी है आप लोगों को, first level, second level, third, fourth, fifth level तक पहुंचना है और ये सारी चीज़ें सीखनी है। एकदम स्टेप वाइज सारी चीज़ें जो है पूरे तरीके से मैनेज किया गया है। तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें सीखनी है और अपने लाइफ में एक अच्छी ग्रोथ पानी है आप लोगों को। तो हम बात करते हैं एडवांटेजेस की। आप लोग जानते हो India में मानसून के सीजन के बाद ही रोड टूटना शुरू होते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो वॉइड्स होते हैं उसके अंदर चला जाता है वाटर और फिर रोड टूटना वहां से शुरू हो जाता है। लेकिन जब हम लोग waste plastic यूज करेंगे हमारे कंस्ट्रक्शन प्रोसेस में रोड के, तो वो बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल होगा, अच्छी स्ट्रेंथ देगा। और फिर अगर जो हमारे पेवमेंट के वॉइड्स के अंदर वाटर नहीं जाएगा तो पॉट होल्स नहीं होंगे, पॉट होल्स नहीं होंगे तो रोड की कंडीशंस बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। अब हम बात करते हैं बाइंडिंग की। तो जो बाइंडिंग होंगी बिटुमिन के साथ हमारे plastic की, तो ये बहुत अच्छी होगी। तो इसकी वजह से जो इसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी हमारे जो पेवमेंट है उसकी। तो बहुत सारे एडवांटेजेस है जैसे कि आप लोग देख रहे हो, ये सारे एडवांटेजेस मिल सकते हैं सिर्फ हमारे plastic के यूज से। अब ये plastic भी जो है हमें खुद से जनरेट नहीं करना है। जो परसेंटेज ऑफ plastic का जनरेशन है हमारे India के अंदर, उसे हम लोग बढ़ा नहीं रहे, हम वेस्ट ऑफ plastic का यूज कर रहे हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। और मॉर्थ ने भी, मतलब ministry of road transport highway ने भी कहा है कि अब हमें जो है वो waste plastic को यूज करते हुए शुरू हो जाना चाहिए। अब हम लोग बढ़ते हैं कि प्रोसेस क्या होगी हमारे वेस्ट ऑफ plastic को कैसे हम लोग जो है वो हमारे पेवमेंट में मिला सकते हैं। सबसे पहले हॉट एग्रीगेट, एग्रीगेट्स जो होते हैं हमें उसका टेम्परेचर इंक्रीज करना होता है लगभग एक सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस तक।
उसके बाद की जो प्रोसेस होती है हमारी वो ये होती है कि जो हमारे plastic रहते हैं उसे हमें श्रेड करना होता है, एकदम बारीक बारीक श्रेडेड करना होता है, लगभग two point three six M M से लेकर four point seven five M M तक इतने श्रेडेड हो जाने चाहिए। इसके बाद हम लोग जो है वो plastic कोट कर देते हैं हमारे एग्रीगेट के ऊपर। जो हमारा हॉट एग्रीगेट था उसके ऊपर हम कोटिंग कर देते हैं हमारे वेस्ट ऑफ plastic की। उसके बाद हम लोग जो हमारे एग्रीगेट थे जिसके ऊपर कोटिंग की गई थी हमारे plastic waste के साथ, उसे हम लोग जो है वो मिक्स कर देते हैं हमारे बिटुमिन के साथ। अब इसका जो हमारा हॉट मिक्स प्लांट होता है उसके अंदर इसकी कंटिन्यूअस मिक्सिंग की जाती है ताकि ये एक अच्छा जो है वैल्यू से बन के आए। और इसका जो ग्रेड होता है वो सिक्सटी सेवेंटी और एटी नाइंटी का जो हॉट बिटुमिन ग्रेड इसके साथ मिलाया जाता है हमारे एग्रीगेट्स को, जो हमारे कोटेड एग्रीगेट्स हो गए plastic के साथ, तो तब ये जाके एक बहुत अच्छा बॉन्ड बनाते हैं। तो ये एक पूरा कंस्ट्रक्शन प्रोसेस है कि सबसे पहले जो हमने क्या किया कि हमारे एग्रीगेट्स को गर्म किया। एग्रीगेट्स को गर्म मतलब उसका टेम्परेचर इंक्रीज किया लगभग एक सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस तक। उसके बाद हम लोगों ने कोटिंग की, जो हमारा मिक्सचर था, plastic का मिक्सचर था जिसका हमें श्रेड किया था two point three six M M से लेके four point seven five M M तक। उसके बाद हम लोगों ने उसे मिक्स किया किसके साथ, हमारे एग्रीगेट के साथ, जिसका टेम्परेचर हमने बनाया था उस एग्रीगेट के साथ हमने उसे मिक्स किया। मिक्स करने के बाद हम लोगों ने उसे में बिटुमिन ऐड किया जिसका ग्रेड था सिक्सटी सेवेंटी से लेकर एटी हंड्रेड तक का जो ग्रेड था हमारे बिटुमिन का, उसके साथ हमने इसे कंटिन्यूस मिक्स किया। उसके बाद हमने इसकी लेइंग की। जब हम लोगों ने मटीरियल को पूरी तरीके से मिक्स कर दिया तब इसकी लेइंग करना पड़ता है हमें, लगभग एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस तक की इसकी लेइंग होनी चाहिए। काफी हॉट लेइंग है। अगर मैं नॉर्मल बात करूं, अगर नॉर्मल हॉट बिटुमिन की बात करता हूं तो एक सौ दस डिग्री सेल्सियस या एक सौ पांच डिग्री सेल्सियस तक भी उसकी लेइंग हो जाती है, लेकिन इसकी कितनी है, एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस तक की इसकी लेइंग होती है बस। और उसी के साथ साथ अगर आप लोगों को ये नहीं समझ में आओगे सर इसका प्लांट कौन सा होता है, कहां पर मिक्स किया जाता है, तो उसका नाम होता है सेंट्रल मिक्सिंग प्लांट। जैसे कि हॉट मिक्स प्लांट होता है उसी तरीके से सेंट्रल मिक्सिंग प्लांट होता है, लगभग सेम होता है, लेकिन इसमें जो है वो श्रेडेड वाली मशीन होती है जिसमें हम लोग plastic के छोटे छोटे जो है वो two point three six M M से लेके four point seven five M M तक का साइज कर देते हैं। और उसी के साथ साथ एग्रीगेट एक सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस तक के उसमें हॉट किए जाते हैं, उसका टेम्परेचर इंक्रीज किया जाता है। अगर मैं बात करूं इसके एडवांटेजेस की, तो आप लोगों को मैंने जैसे बताया कि बहुत सारा जो plastic है वो वेस्ट होता है, उसे हम लोग यूज कर रहे हैं। तो लगभग हमारे India के हर एक कोने से हम लोग plastic लाकर उसका यूटिलाइज कर सकते हैं और उसी के साथ साथ इससे कुछ नुकसान नहीं हो रहा है, सिर्फ फायदा ही फायदा हो रहा है। और उसके बाद अगर मैं बात करूं कि अगर हम लोग इसका यूज करते हैं तो लगभग पंद्रह से बीस परसेंट तक का बिटुमिन जो है इसमें सेव हो जाता है। और अगर इसके बाद मैं बात करूं रोड के परफॉर्मेंस की, तो सबसे पहली चीज तो हम लोग वेस्ट का यूज कर रहे हैं जिसमें हम लोग बिटुमिन में लगभग बीस से पंद्रह परसेंट तक बिटुमिन भी सेव कर रहे हैं। और उसी के साथ साथ हमारी जो ड्यूरेबिलिटी है हमारे रोड की वो भी बढ़ने वाली है, इसकी स्ट्रेंथ भी बढ़ने वाली है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग ये देखें कि जो इको फ्रेंडली, हर चीज़ में हम लोग इको फ्रेंडली ढूंढने की कोशिश करता है एक सिविल इंजीनियर, तो ये एक बहुत ज़्यादा इको फ्रेंडली हो सकता है हमारे India के लिए, हमारे अर्थ के लिए, कि हम लोग जो वेस्टेज ऑफ plastic है उसे भी हम लोग जो है वो कंज्यूम कर सकते हैं, उसका भी हम लोग रीयूज कर सकते हैं, उसे यूटिलाइज कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा जो है वो इनिशिएटिव है जो कि अब मॉर्थ ने भी कहा है कि हमें इसे यूज़ करना है और जल्द ही जल्द वो अपने स्पेसिफिकेशंस भी जो है हमें इसके लिए हमें बता देगा। कुछ स्पेसिफिकेशन उसने बता दिए हैं, लेकिन आगे आने वाली प्रोसेस में जैसे जैसे इसका यूज़ होने वाला है, लगभग हैदराबाद आसाम में इसका यूज़ किया गया है, पैंतालीस किलोमीटर तक का रोड जो है वो आसाम में बनाया गया है। वेस्टेज ऑफ plastic से जो है लगभग पैंतालीस किलोमीटर का रोड बनाया गया है अभी भी फिलहाल में। सो इंजीनियर्स, ये इंफॉर्मेशन हो गई कि कैसे plastic वेस्टेज से भी हम लोग पेवमेंट डिजाइन कर सकते हैं, बना सकते हैं, कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। तो मैं होप करता हूं इंजीनियर्स की ये सारी चीजें जो मैंने आप लोगों को बताई ये आप लोगों को समझ में आई होगी और आप एक स्ट्रॉन्ग स्टेप लोगे सिविल गुरुजी की लाइब्रेरी एनरोल करके एस डी ओ बनकर। और भी ऐसे टेक्निकल वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। तब तक के लिए thank you and good bye.